A very jubilant good morning to all. Today we will start a new essay प्रातःकालीन सैर। जैसा कि मैंने आपको पहले वाले ऐसे में बताया था कि जब भी हम कोई निबंध लिखते हैं तो उसमें संकेत बिंदु लिखे जाते हैं, जिसमें कि भूमिका और जो भी टॉपिक है उस टॉपिक से रिलेटेड पॉइंट्स बना दिए जाते हैं। जैसे आज हम लिखेंगे प्रातःकालीन सैर। तो प्रातःकालीन सैर क्या होता है? सुबह सुबह जो हम घूमने के लिए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? प्रातःकालीन सैर। वो स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत अच्छा रहता है। तो उसमें फिर हम लिखेंगे, पहले भूमिका लिखेंगे कि उससे हमें प्रातःकालीन सैर से क्या क्या फायदा होता है और ये कब से चलन में आया, इस तरह का बताएंगे कि जो अच्छे लोग हैं वो सभी प्रातःकालीन सैर करते हैं स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से। फिर है, फिर प्रात, इसमें सेकंड है प्रातःकाल का सुहावना मौसम। हम सभी जानते हैं कि सुबह सुबह सूरज उदय होता है और सब तरफ सूर्य की किरणें अपना प्रकाश फैलाती है और वातावरण जो होता है वो बहुत ही मनोरम होता है। पक्षियों की चहचहाट सुनाई देती है और सुबह सुबह सब कैसा फील करते हैं, फ्रेश फील करते हैं। तो जो पढ़ाई करने वाले बच्चे हैं वो भी जल्दी उठकर पढ़ते हैं तो उन्हें जो भी वो याद करते हैं, क्योंकि वातावरण शांत होता है तो उन्हें एक ही बार में सब कुछ याद हो जाता है। फिर है प्रातःकालीन भ्रमण के लाभ। अब इसमें लाभ बताएंगे, जैसे किसी को कोई स्वास्थ्य के स्वास्थ्य की कोई समस्या है तो भी उनको प्रातःकालीन सैर की डॉक्टर भी सलाह देते हैं। फिर हम लिखेंगे निष्कर्ष। निष्कर्ष में लिखा जाएगा कि इसके क्या क्या फायदे हैं और ये क्यों जरूरी है। मतलब टोटल में ये लिखा जाएगा निष्कर्ष में कि ये वास्तव में क्यों फायदेमंद है। तो निष्कर्ष जब लिखा जाता है तो वो ज्यादा से ज्यादा दो या तीन लाइनों का होता है, इससे ज्यादा नहीं होता है। तो अब हम शुरू कर रहे हैं प्रातःकालीन सैर। पहला है भूमिका। भूमिका लिखकर आप क्या करोगे, उसको अंडरलाइन कर दोगे। फिर आप लिखोगे उसमें, विद्वानों ने कहा है जल्दी सो जाना और जल्दी उठना मनुष्य को स्वस्थ, संपन्न और बुद्धिमान बनाता है। प्रातःकाल शीघ्र उठने वाले व्यक्ति कभी आलसी नहीं हो सकते। भारतीय संस्कृति में प्रातःकाल को ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। यह बेला अत्यंत पवित्र मानी जाती है। देखो, ब्रह्म मुहूर्त जो है वो चार बजे का टाइम होता है, सुबह सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग चार बजे का समय होता है। तो ऐसा कहा जाता है हमारी भारतीय संस्कृति में कि ब्रह्म मुहूर्त में जो देवी शक्तियाँ होती है वो पूरी धरती पर होती है और उस समय अगर आप प्रे करते हो या उस समय आप पढ़ाई करते हो तो वो आपको सब याद हो जाता है और जो भी आप प्रे करते हो वो भी पूरा हो जाता है, ऐसा कहा जाता है, है ना। ब्रह्म मुहूर्त मतलब कि सुबह चार बजे का टाइम होता है वो, तो उस समय जो भी कार्य किया जाता है वो कैसा हो जाता है, सफल हो जाता है। फिर है प्रातः काल का सुहावना मौसम। प्रातः काल का मौसम अत्यंत सुहावना होता है। चारों ओर शीतल मंद सुगंधित पवन चलती है। प्रातः काल का समय सबसे शांत, पवित्र और सौंदर्यमय होता है। सुबह सुबह चाहे गर्मी का मौसम हो, अगर आप अर्ली इन द मॉर्निंग उठकर वॉक करने जा रहे हो तो वो जो हवा चलती है वो कैसी होती है, शीतल होती है, यानी कि ठंडी होती है और धीरे धीरे बहती है और कैसी होती है, जो हमारे को बहुत ही आनंदित करती है। घास पर पड़ी ओस की बूंदें, ओस की बूंदें जब आप सुबह सुबह घूमने जाते हो, बगीचे में जाते हो, तो आपने देखा होगा कि घास पर छोटी छोटी पानी की बूंदें होती है, उन्हें क्या बोलते हैं, ओस की बूंद। घास पर पड़ी ओस की बूंदें मोतियों का सा भ्रम उत्पन्न करती है। जब हम दूर से देखते हैं घास को तो ऐसा लगता है जैसे कोई उनके ऊपर घास पर मोती बिखेर रखे हैं और वो मोती चमक रहे हैं, लेकिन जब हम पास जाकर देखते हैं तो वो क्या होती है, पानी की बूंदें। सूर्योदय से पूर्व आकाश का रंग लाल होता है। पक्षियों की चहचहाट बहुत अच्छी लगती है। खिली हुई कलियां सभी को अपनी ओर आकर्षित करती है। ऐसा मौसम सैर के लिए सर्वोत्तम होता है। पक्षियों की चहचहाट तो सभी को बहुत अच्छी लगती है। और अभी आपने तो देखा होगा कि लॉकडाउन हुआ तो फिर कितने मोर की आवाज़ आ रही थी, कभी कोयल इतने मधुर स्वर में आवाज़ आ रही थी कोयल की। तो आपने देखा होगा अभी लॉकडाउन में जब पॉल्यूशन भी नहीं था और वातावरण बहुत अच्छा था, शांति थी चारों तरफ, कोई सड़कों पर नहीं निकल रहा है, कोई व्हीकल नहीं चल रहे हैं, तो फिर कितना बढ़िया सारे पक्षियों की आवाज़ आती थी। क्या आपने अनुभव किया है? मैंने तो किया है। फिर है प्रातःकालीन सैर के लाभ। प्रातःकाल का समय सैर के लिए सर्वश्रेष्ठ होता है। इस समय सैर करने वाला सदा निरोगी रहता है, क्योंकि उस समय वायु में ऑक्सीजन की मात्रा सबसे अधिक होती है। शुद्ध वायु में श्वास लेने से अनेक प्रकार के रोग नष्ट हो जाते हैं। प्रातःकाल की स्वच्छ वायु तथा स्वच्छ वातावरण ईश्वर द्वारा मनुष्य को दिया गया निःशुल्क उपहार है।
निःशुल्क मतलब जिसके कोई पैसे नहीं लिए जाते। अगर आप सुबह सुबह घूमने जाओगे तो आपसे कोई पैसे नहीं लेगा। निःशुल्क उपहार है कि ईश्वर ने हमें दिया है। उस समय ऑक्सीजन युक्त वायु रहती है, पॉल्यूशन नहीं होता है सब तरफ, तो आप जब जाओगे तो आपको स्वास्थ्य लाभ होता है। प्रातःकाल की सैर से व्यक्ति दिन भर चुस्त व फुर्तीला रहता है। आलस्य उससे कोसों दूर भागता है। प्रातःकालीन सैर से सांस, मधुमेह, रक्तचाप, रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर, मधुमेह यानी डायबिटीज, टीबी, बदहजमी, जिसका डाइजेशन सही नहीं रहता उसको बदहजमी बोलते हैं ना, इनडाइजेशन को, अनिद्रा यानी कि नींद नहीं आती है ना, मोटापा जैसे अनेक रोग बिना औषधि के दूर हो जाते हैं। इसीलिए अनेक चिकित्सा चिकित्सक स्वास्थ्य लाभ के लिए प्रातःकालीन सैर की सलाह देते हैं। प्रातःकालीन सैर तो आप जानते हो, प्रातःकालीन सैर जब हम करते हैं तो हमें कैसा फील होता है, एनर्जेटिक फील करते हैं हम सुबह सुबह, है ना। और पूरे दिन हमें कितना भी काम करा लो हम टायर्ड नहीं होते हैं। तो प्रातःकालीन सैर सभी दृष्टिकोण से बहुत ही लाभप्रद है। फिर है प्रातःकालीन सैर हर आयु के स्त्री पुरुष, युवा, वृद्ध, युवा मतलब जवान और वृद्ध मतलब बूढ़े, वृद्ध सभी के लिए समान रूप से उपयोगी है। आजकल जिस प्रकार प्रदूषण के कारण अनेक प्रकार के रोग बढ़ते जा रहे हैं, उनसे बचने के लिए प्रातःकालीन सैर एक रामबाण औषधि है। रामबाण औषधि उसे बोला जाता है अचूक इलाज, जिसके अलावा उसके मतलब जिसका कोई तोड़ ही नहीं है, उसे क्या बोला जाता है, रामबाण औषधि। अब आज के समय में क्या हो रहा है कि हम बहुत सारी नकली चीजें खाने को मिलती है हम लोगों को, जैसे फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स भी क्या इंजेक्शन दे दे के बनते हैं, तो वो हम खाते हैं। तो अब वो पहले के ज़माने में जो शुद्ध चीज़ें मिलती थी उस तरह की हमें कोई भी प्योर एडिबल थिंग्स नहीं मिल रही है, है ना। अब हमें सब क्या मिलते हैं, मिलावटी मिलते हैं, तो हमें वैसे ही बहुत सारी प्रॉब्लम्स रहती है, है ना, एसिडिटी वगैरह। तो इन सब के लिए क्या प्रातःकालीन सैर बहुत ही अच्छी है। हम अच्छा फील करेंगे, जब हमारा मन अच्छा होगा तो हम चाहे कितनी भी विकृतियों से घिरे हुए क्यों नहीं है, हम कैसा फील करेंगे, अच्छा फील करेंगे। इसलिए अगर सुबह सुबह का समय हमारा अच्छा निकलता है तो हमारा पूरा दिन अच्छा गुजरता है। इसलिए जहाँ तक हो सके सभी को मॉर्निंग वॉक यानी कि प्रातःकालीन सैर करना ही चाहिए।
विद्यार्थियों के लिए तो प्रातःकालीन सैर और भी आवश्यक है, क्योंकि सुबह सैर करने वाले विद्यार्थियों का मस्तिष्क ताज़ा हो जाता है, नेत्रों की ज्योति ठीक रहती है तथा स्मरण शक्ति बढ़ जाती है। स्मरण शक्ति मतलब याद करने की पावर, है ना, वो बढ़ जाती है। प्रतिदिन प्रातःकालीन सैर करने वाले विद्यार्थियों को पाठ जल्दी याद हो जाते हैं तथा उसका मन पढ़ाई में खूब लगता है। तो देखो, ये वाली बात मैं भी आपको बोल रही हूँ कि अगर आप रात को बहुत देर तक जगते हो और सुबह लेट उठते हो तो जो बच्चा रात को जल्दी सो के सुबह जल्दी उठेगा और पढ़ाई करेगा तो उसे वो पहले याद होगा, बजाय कि रात को याद करने के। कोई भी बच्चा रात को बहुत देर तक पढ़ता है तो उसे वो चीज़ इतने अच्छे से याद नहीं होगी जितनी कि सुबह उठकर पढ़ने वाले को, है ना। या आप एक बार प्रैक्टिकली करके देखना, सुबह जल्दी उठ के जो पढ़ता है बच्चा उसे सब कुछ याद रहता है और वो पूरे दिन फ्रेश फील करता है। और जो बच्चे रात को खूब देर तक जगते हैं, सुबह लेट उठते हैं, उनको कुछ याद नहीं रहता है, कम याद रहता है, मतलब बजाय कि सुबह जल्दी उठने वाले को। इसलिए आप लोग भी सुबह जल्दी उठा करो और पढ़ा करो, रिवाइज करा करो अपना जो भी आपको चैप्टर या करना है, क्वेश्चन आंसर करने है ना, तो सुबह जल्दी उठना ज़्यादा अच्छा है। निष्कर्ष, निष्कर्ष में अब हम इसका निचोड़ लिखेंगे, है ना। तो जो हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है, उन्होंने क्या कहा है इसके बारे में सुनिए। गांधी जी ने कहा है, मैं प्रातः भ्रमण के कारण सदा स्वस्थ रहा और अपने दैनिक कार्यों को स्फूर्ति के साथ करता रहा। प्रातः काल की मधुरिम बेला में जो आलसी लोग सोते रहते हैं उनके लिए कहा गया है, जो सोवत है सो खोवत है। देखो, महात्मा गांधी कह रहे हैं ये बात। उन्होंने बताया है कि अगर जो सुबह जल्दी उठते हैं वो हमेशा कैसे रहते हैं, हेल्दी रहते हैं, स्वस्थ रहते हैं और अपने जो डेली रूटीन का जो वर्क है, दैनिक कार्य है, डेली रूटीन मतलब दैनिक कार्य, दैनिक कार्य को कैसे करते हैं, स्फूर्ति के साथ करते हैं, एनर्जेटिक रहते हैं और वो फुर्तीले रहते हैं और जल्दी कर लेते हैं। फुर्तीला मतलब जो जल्दी कर लेता है कार्य को। तो प्रातः काल की मधुरिम बेला, मधुरिम बेला मतलब अच्छी वेला, मधुर वेला, जिसमें पक्षियों की चहचहाट सुनाई दे रही है और आपके मन को भी अच्छा लग रहा है, उस वेला, वेला मतलब कि समय, उस टाइम पीरियड में जो आलसी होते हैं वो सोते रहते हैं, तो उनके लिए कहा है जो सोवत है सो खोवत है, मतलब जो सोता रहेगा वो क्या करेगा, अपनी चीज़ों को खोता रहेगा, यानी कि नुकसान से, नुकसान होगा उसको। <clears throat> अतः प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि नियमित रूप से प्रातः काल में सैर करे तथा खुली वायु में थोड़ा व्यायाम भी करे। इसलिए उन्होंने कहा है कि जो सोवत है वो खोवत है तो हमको ऐसा नहीं करना है कि हम भी सोते रहें और हमें भी नुकसान होता रहे। हमें क्या करना है? हमें जल्दी उठना है। और विद्यार्थी को चाहिए कि नियमित रूप से प्रातःकाल में सैर करे। थोड़ा बहुत वॉक तो बहुत ज़रूरी है। अगर आप बाहर नहीं जा सकते हो तो आप अपने टेरिस पर करो, छत पर करो, घर की छत पर करो। थोड़ा बहुत सैर करना चाहिए और खुली वायु में थोड़ा व्यायाम भी करना चाहिए, है ना? थोड़ी बहुत एक्सरसाइज तो हर सब बच्चों को आती है तो वो एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए ताकि हम अच्छा फील करें और थोड़ी देर बुक्स ले जाके भी आप टेरिस पे पढ़ सकते हो तो आपको अच्छा लगेगा। ऐसा नहीं कि आप कमरे में ही रोशनी में ट्यूबलाइट और लाइट में पढ़ रहे हैं। सुबह उठकर आप आपकी छत पर भी बुक ले जाकर पढ़ सकते हो तो आपको बहुत अच्छा फील होगा और जो आपको लेट याद हो रही है चीज़ें, वो भी आपको जल्दी याद हो जाएगी। तो मैं देखती हूँ आज से कौन कौन जल्दी उठता है और किसको जल्दी याद होता है, क्योंकि बहुत अच्छे बच्चे हैं सब, बताएँगे ज़रूर कि मैडम आपने बोला था तो हम जल्दी उठ गए और हमें याद हो गया जल्दी। मैं आशा करती हूँ आप सब लोग अब जल्दी उठेंगे और बताएँगे।